हमारी इस प्रकृती ने हमें कई तरह की औशदिया दी हैं जिसका सेवन बॉड़ी को स्वस्त रखने में मदद करता है ऐसे ही प्रकृती ने पुनर्वा को भी उपहार के रूप में दिया है ये एक ऐसी औशदि है जिसका प्रयोग बॉड़ी में हुने वाली कई बीमारियों को दूर करने में मदद करता है पुनर्वा के सूखे फूल को पीस कर कई चूरन में मिला कर इसका सेवन किया जाता है इससे बॉड़ी को स्वस्त रखने में मदद मिलती है पुनर्वा को ब्योर हैवियर डिफ्यूजा नाम से भी जाना जाता है आयरवेद में पुनर्वा का मतलब शरीर को उर्जावान बनाना होता है इस पौधे की एक खास बात ये है कि ये ग्रिशम बृत्तु में सूख जाने के बाद ये फिर से जीवित हो जाता है इसलिए इसको पुनर्वा नाम से भी जाना जाता है बारिश के मौसम में आते ही इसमें नई शाखाएं आने लगती है इससे ये पौधा वापस से हरा भरा हो जाता है ये खासतोर से भारत, आफ्रिका, मैनमार और उत्तरवदक्षन अमेरिका में पाया जाता है इसका सेवन आपको स्वस्थ बनाने में एहम भूमिका रखता है कैसे आईए जानते हैं नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चानल किड्नी ट्रीट्मेंट विदाउट डलेसिज में जहां हम आपको किड्नी से जुड़ी जरूरी जानकारी देते हैं ऐसे ही आज हम एक खास विशे के साथ आपके सामने आये हैं आज हम आपको बताने वाले हैं पुनर्वा के कुछ फायदों के बारे में और साथ ही ये जानेंगे कि कैसे पुनर्वा किड्नी को स्वस्त रखने में मदद करता है अपने आज के विशे पर आगे बात करेंगे लेकिने से पहले हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और सारी जानकारी आसानी से पाने के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें आज से हम एक नया 48 घंटे का चालेंज शुरू कर रहे हैं जिसमें आप सवाल अपने नंबर के साथ कमेंट बॉक्स में लिखेंगे और हमारी टीम 48 घंटे के अंदर आप से खुद संपर करके आपके सवालों के जवाब देगी चले शुरू करते हैं अपना आज का विशे और जानते हैं पुनर्वा के कुछ फायदों के बारे में पुनर्वा को therapeutic activity के लिए जाना जाता है इसकी जड़ों में आईसो फ्लावनोइट्स पाया जाता है जो एक तरह का compound है इसे फ्लावनोइट्स, फ्लावनाइड ग्लाइकोसाइड्स, जैन्थोन्स, प्यूरिन, न्यूक्लियोसाइड, लिगनिस, इक्स्चराइड्स और स्टेरेट्स के नाम से भी जाना जाता है ये आपको स्वास जुड़ी समस्या से दूर रखने में मदद करता है इसके अलावा इसमें immunomodulation, hipotoprotection, anti-cancer, anti-diabetic, anti-inflammation और duresis के गुण भी होते हैं ये किड्नी को स्वस्त रखने में मदद करते हैं अगर बात करें कि क्या किड्नी की मरीज इसका सेवन कर सकते हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि किड्नी की मरीज इसको खा सकते हैं आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ये एक औशदिय जड़ी बूटी के रूप में प्रयोग की जाती है इसलिए किड्नी के मरीज इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर या किसी जानकार की सलहा जरूर ले जैसा कि हमने बताया कि किड्नी के मरीजों को अपनी डाइट में कुछ भी शामिल करने से पहले इस बात कर ध्यान रखना होता है कि उन्हें कोई भी चीज कितनी मात्रा में लेनी है किसी भी चीज का दिक सेवन डामेज किड्नी को और खराब कर सकता है अब जानते हैं कि जिनकी किड्नी स्वस्थ है और वो अपनी किड्नी हमेशा स्वस्थ रखना चाहते हैं तो इसके लिए पुनर्वा कैसे फाइदेमंद है? पुनर्वा का पहला फाइदा है कि आपके वजन को कम करने में मदद करता है. मुटापा होना बीमारियों की जड़ माना जाता है. जो लोग मुटापे के शिकार होते हैं, उनका शरीर अन्य बीमारियों को पनपने का कारण बन सकता है. ऐसे में उनके वजन को कम करने के लिए पुनर्वा काफी मददगार साबित हो सकता है. पुनर्वा में एंटी ओबिसिटी गुण मौजूद होते हैं, जो बॉड़ी में फैट को कम करते हैं. साथ ही पुनर्वा की पतियों में ब्लड को प्यूरिफायर यानि की साफ करने की कैपासिटी होती है, इससे बॉड़ी में टॉक्सिंस जमा नहीं होते, साथ ही एक्स्ट्रा फैट भी शरीर में नहीं बनता. पुनर्वा का दूसरा फाइदा है कि ये आपको डियापटीस के खत्रे से बचाता है. पुनर्वा का सेवन ब्लड में शुगर के स्तर को बढ़ने नहीं देता, इससे आप डियापटीस के खाल से ब्लड में ग्लुकोस का स्तर सामाने बना रहता है. और इस तरह ब्लड में भी शुगर की मात्रा नहीं बढ़ती पुनर्वा में पाई जाने वाले एंटी डियापटिक गुन न सिर्फ आपको डियापटीज की बिमारी से दूर रखते हैं बलकि किद्नी को डामेज होने से बचाते हैं आपको बता दे जिनके ब्लाड में शुगर का अस्तर सामाने बना रहता है उनकी किद्नी भी स्वस्त रहती है क्योंकि किद्नी में खराबी का एक कारण डाबेटीज भी होता है तनाव और डिप्रेशन को दूर करने में पुनर्वा काफी मददकार है अगर किसी को तनाव है या वो डिप्रेशन का शिकार है तो उन्हें पुनर्वा इन समस से भी आपको दूर रखता है पुनरवा में हेपटो प्रोटेक्टिव के गुण मौझूद होते हैं जो लिवर को डामेज होने से बचाते हैं साथ ही यह आपके लिवर को सही डंग से डीटॉक्स करते हैं जिससे आपको पेट की परिशानी नहीं होती साथ ही जिने अस्थमा क की समस्या है उनके लिए पुनरवा काफी फायदेमन मानी जाती है अस्थमा रोग में सांस देने की दिक्कत होती है पुनरवा के सेवन से ब्रॉंकियल ट्यूब में मौझूद कैट्रल पदार्थ और कफ दोनों ही बोडी से बाहर हो जाते हैं इससे अस्थमा की समस्या सेल्स को बढ़ने नहीं देता जिससे आप कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से दूर रहते हैं पुनरवा का सेवन ब्लट की गंदगी को साफ करता है इससे ब्लट साफ रहता है और सही धंक से शरीर में फ्लो करता है जिनका ब्लट ठीक से साफ नहीं होता तो उनNे बोड़ी में परिशानी हो सकती है साथ ही उनकी त्वचा में बलड में खराबी की वज़े से سमस्या सकती है इसके लिए पुनरवा काफी फायदिमन मना गया है इस से आप त्वचा के रोग से दूर रहते हैं ध्यान रहें पुनरवा की तासीख ठंडी होती है इसलिए इसका सेवन सर्दियों के मौसम में सीमित मात्रा में करें तो ये हैं पुनर्वा के कुछ फायदे जो किड्नी को स्वस्त रखने में मदद करते हैं इसके साथ ही किड्नी के मरीज इसका सेवन डॉक्टर के सलह के हिसाब से करें